आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दो कप चना दाल और एक कप मसूर की दाल से बहुत ही बढ़िया रेसिपी। मैंने दो कप चना दाल और एक कप मसूर की दाल को रात भर ही भिगो दिया था और इसे बढ़िया तरीके से वॉश करके जार में डालकर हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून सौंफ और कुछ पुदीने के पत्ते और थोड़ा सा पानी डाल करके हमें इसे दरदरा सा पीस लेना है। यहाँ पर हमें इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, इसे दरदरा पीसना है। और इसे पीसने के बाद हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पूरे मिक्सचर को हमें एक बोल में डाल देना है और इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज, अदरक, हरी मिर्च और लहसुन का मैंने यहाँ दरदरा सा इसको कूट लिया था। कुछ स्पाइसेस जैसे लाल मिर्च, हल्दी, गरम मसाला, चाट मसाला और थोड़ा सा हींग और इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। जैसे ही मैं इसको मिक्स कर रही थी, मेरे याद आया कि मैंने इसमें नमक डालना भूल गई हूँ। तो अभी हमें इसमें नमक डाल लेना है। यहाँ पर आप एक टीस्पून नमक डाल लें या अपने टेस्ट के हिसाब से नमक को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इस मिक्सचर को दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लें, जिससे कि पूरे बैटर में नमक अच्छे से मिल जाए। और अब हम एक कढ़ाई में ले लेंगे टू टेबल स्पून ऑयल और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून मेथी और जैसे ही ये थोड़े से फ्राई हो जाएँगे हम इसमें डाल लेंगे प्याज और लहसुन का मिक्सचर। यहाँ पर मैंने तीन प्याज और एक लहसुन को पीस लिया था और जैसे ही ये भुन जाएगा इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे जैसे हल्दी, पिसी हुई लाल मिर्च और यहाँ पर डाल देंगे पिसा हुआ धनिया। पिसा हुआ धनिया की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखेंगे, इससे इसमें ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। और इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च ना हो तो आप फ़ूड कलर डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। सारे मसालों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और इन्हें जब तक पकाना है, जब तक कि इनका कच्चापन दूर ना हो जाए। जैसे ही चार से पाँच मिनट हो जाएँगे, आपको लगेगा कि मसाला थोड़ा सा भुन चुका है तो हम इसमें डालेंगे दो टमाटर पिसे हुए। अगर आपको खट्टा कम रखना है तो आप इसमें एक टमाटर भी डाल सकते हैं और इसे कम से कम छह से सात मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है जब तक इसका ऑयल सेपरेट हो जाए। जैसे ही आपको लगेगा ऑयल सेपरेट हो चुका है, इसमें डालेंगे एक टीस्पून गरम मसाला और थोड़ी सी रोस्टेड कसूरी मेथी। मैंने कसूरी मेथी को पहले ही थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था और इन्हें भी एक से दो मिनट के लिए हमें पका लेना है। अब यहाँ पर मैंने एक छन्नी ली है, इस पर ऑयल लगा दिया था और इसे मैं पानी के पतीले पर रख दूँगी। और यहाँ पर मुझे छोटी छोटी pakodi की तरह उस मिक्सचर जो हमने बैटर रेडी किया था छोटी छोटी सी pakodi बना लेंगे और सारी pakodi बना करके हमें कम से कम ढक्कन ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे पका लेना है। और जैसे ही पंद्रह से बीस मिनट हो जाएँगे, हम इसे खोल कर देखेंगे तो देखिए बहुत बढ़िया ये रेडी हो चुकी है और किसी चम्मच या चाकू की हेल्प से आराम से हम इन्हें हटा लेंगे और ये देखिए तैयार है। अब हम इन्हें सारी को साइड में निकाल लेंगे और ऐसे ही हमें कम से कम जितनी भी आपके पास बैटर हो बना लेना है और सारी ये बड़ी हमें ग्रेवी के अंदर डाल देनी है।
और अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आप अपने हिसाब से रख लें जितनी आपको ग्रेवी थिक रखनी है, लेकिन इसमें थोड़ी जो ग्रेवी होती है वो पतली अच्छी लगती है, क्योंकि थिक ग्रेवी से जो वड़ी है और मसाला है वो टेस्ट नहीं देता। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लेंगे और पानी डालने के बाद हम इसमें चम्मच चलाएंगे और मिला लेंगे। आपको थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और चेक कर लेना है। यहाँ पर अगर आपको नमक कम लगे वो डाल दे और ढक्कन ढककर आप इसे हाई फ्लेम पर पहले पाँच मिनट पकाएं, फिर स्लो फ्लेम पर आप इसे पाँच से सात मिनट और पकाएं। और जैसे ही इसमें देखिए बहुत अच्छा उबाल आ जाएगा और ये रेडी हो जाएगी। अब इसमें हम थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और यहाँ पर हरे धनिया की पत्तियों से हम इसे गार्निश कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी हमारी तैयार है। ये बहुत बढ़िया लगती है। हम इसे मूंग की दाल की भी बोलते हैं मंगोची, चने की दाल की मंगोची। तो हमने यहाँ पर चने और मसूर की दाल की मंगोची रेडी की है जो बहुत बढ़िया लगती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। अगर आपके पास सब्जी नहीं है या आपका किसी चीज का मन नहीं कर रहा है तो आप ये रेसिपी आराम से घर पे ट्राई कर सकते हैं। हर सामान, हर चीजें घर पर ही अवेलेबल होती है और ये बहुत ही बढ़िया बनती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।